Hey guys, welcome to my channel. Guys, इस वीडियो में हम U P B.Ed entrance exam का जो दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर था उसे हम सॉल्व करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने दो हज़ार बाईस यानी लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था और इस वीडियो में हम फर्स्ट पेपर का जो फर्स्ट पार्ट है जी एस या जी के उसके पचास क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और गाइस मैं आपको बता दूं जो आपके मार्क्स कंटेनिंग सब्जेक्ट है वो है रीजनिंग और या हिंदी या इंग्लिश, यानी हिंदी इंग्लिश में आप दोनों में से कोई भी एक सब्जेक्ट ले सकते हैं। तो ये बहुत ही मार्क्स कंटेनिंग सब्जेक्ट है। फिलहाल हम क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो ये पूछा गया था कि मानव सेवा के लिए स्थापित रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है। ऑप्शन आपके पास बर्लिन, पेरिस, जिनेवा या वियना। आपको कमेंट करके बताते भी जाना है और खुद एनालाइज भी करना है कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। एक क्वेश्चन पेपर में आपको प्रॉब्लम होगी, दो क्वेश्चन पेपर में आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन तीसरे में आप खुद ही ऑटोमेटिक देखने लगेंगे कि क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। और ये एक अच्छा मेथड भी है क्वेश्चन का पैटर्न समझने का, एग्जाम का पैटर्न समझने का। तो क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो गाइज यहाँ आपका जो तीसरा ऑप्शन है सी एकदम सही हो जाएगा। रेड क्रॉस का जो मुख्यालय है वो है जिनेवा में और जिनेवा कहाँ पड़ता है? स्विट्जरलैंड में पड़ता है। तो यहाँ सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पंजाबी भाषा किस लिपि में लिखी गई है? सिंधी, गुरमुखी, देवनागरी या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन बताइए, इसमें से राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि पंजाबी भाषा आपकी गुरमुखी लिपि में लिखी जाती है। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि प्लान्ड इकोनॉमिक फॉर इंडिया के लेखक कौन है? यानी प्लान्ड इकोनॉमिक फॉर इंडिया एक बुक है, उसके राइटर का नेम आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन आपके पास डॉक्टर विश्वेश्वरैया, महबूब उल हक, अमर्त्य सेन या जयप्रकाश नारायण। तो राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, doctor Visvesvaraya. इन्होंने प्लान्ड इकोनॉमिक फॉर इंडिया नामक पुस्तक की रचना की है। तो यहाँ ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है जो कभी भी भंग नहीं होता, यानी इसको भंग नहीं किया जाता। इसके सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों तक होता है? यानी जो इसमें सदस्य होते हैं, मेंबर्स होते हैं राज्यसभा में, उनका कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? ऑप्शन आपके पास दस वर्ष, छह वर्ष, चार वर्ष या सात वर्ष। बताइए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पांच वर्ष मत सोच के रखिएगा कि अगर पांच वर्ष इसमें ऑप्शन होता तो मोस्ट ऑफ the people क्या करते, मोस्ट ऑफ the student उसमें पांच वर्ष में टिक कराते, लेकिन पांच वर्ष सही नहीं है। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल छह वर्ष का होता है। तो यहाँ बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वायुमंडल की संरचना में धरातल में कौन सा मंडल बत्तीस साठ किलोमीटर के मध्य स्थित है? यानी बत्तीस से साठ किलोमीटर के मध्य कौन सा मंडल स्थित है वायुमंडल की संरचना में? ऑप्शन आपके पास बाह्य मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल या ओजोन मंडल। तो राइट ऑप्शन बताइए, राइट ऑप्शन क्या होगा? तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो ओजोन मंडल है, क्योंकि वायुमंडल को कई परतों में डिवाइड किया गया है, कई मंडलों में डिवाइड किया गया है। तो अगर हम बत्तीस से साठ किलोमीटर के बीच की बात करते हैं डिस्टेंस की, तो उस डिस्टेंस में आपका ओजोन मंडल है, यानी आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। और ओजोन मंडल क्या करता है? सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें होती हैं उनसे हमारी रक्षा करता है। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मध्य एशिया के स्टेपी क्षेत्र के निवासियों द्वारा बनाए गए मानवीय आवास को क्या कहते हैं? ऑप्शन आपके पास इग्लू, क्रॉल, युर्त या तिपी। तो राइट ऑप्शन कमेंट करके बताइए कौन सा हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। जो मध्य एशिया के स्टेपी क्षेत्र के निवासी हैं, जो घर बनाते हैं रहने के लिए, उसे युर्त कहते हैं। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि बच्चों में टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार भारत सरकार द्वारा किस वर्ष मिशन इंद्रधनुष योजना की शुरुआत की गई थी? यानी कि बच्चों में टीकाकरण हो, सभी गांवों में जा जाके टीकाकरण संभव हो सके, उसके लिए मिशन इंद्रधनुष भारत सरकार द्वारा एक मिशन चालू किया गया था। तो वह मिशन किस वर्ष किस किस वर्ष में ये योजना चालू की गई थी वो आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन देखते हैं कि ऑप्शन क्या दिए हुए हैं। ऑप्शन आपके पास, जस्ट अ मिनट, ऑप्शन आपको दिए हुए हैं वर्ष दो हज़ार बारह, वर्ष दो हज़ार दस, वर्ष दो हज़ार सोलह या वर्ष दो हज़ार चौदह। तो राइट ऑप्शन बताइए, इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो यहाँ जो आपका डी ऑप्शन वो एकदम करेक्ट हो जाएगा कि वर्ष दो हज़ार चौदह में योजना इंद्रधनुष भारत सरकार द्वारा चलाई गई थी। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जब किसी देश की प्रधान मुद्रा स्वर्ण में परिवर्तनशील होती है तो इस मौद्रिक व्यवस्था को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास स्वर्णमान, कर्व ट्रेडिंग, हीनार्थ प्रबंधन या मुद्रा संकुचन। तो बताइए राइट ऑप्शन इसका क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ आपका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, स्वर्णमान। जब किसी देश की प्रधान मुद्रा स्वर्ण में परिवर्तनशील होती है तो इस मौद्रिक व्यवस्था को स्वर्णमान कहा जाता है। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर कह रहा है कि भारत चीन युद्ध के बाद सीमावर्ती क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए सशस्त्र सीमा बल यानी एस एस बी का गठन किस वर्ष किया गया? ऑप्शन है आपके पास वर्ष नाइनटीन सिक्सटी थ्री, वर्ष मतलब वर्ष उन्नीस सौ साठ, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन या वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ। तो बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा इसका, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा कि वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में एस एस बी का गठन किया गया था। क्यों किया गया था? भारत चीन युद्ध के बाद सीमावर्ती क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मल्टी प्रोसेसिंग होती है, मल्टी प्रोसेसिंग जो होती है वो क्या होती है?
ऑप्शन आपके पास बिना किसी प्रोसेसर के होती है, एक प्रोसेसर द्वारा होती है, एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा होती है, या इनमें से कोई भी नहीं। तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि मल्टी प्रोसेसिंग इनमें से किसी के द्वारा भी नहीं होती है। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई गई। ऑप्शन आपके पास sir George Barley, sir John Shore, Charles Metcalfe या सर जॉन मैक मैकफर्सन। तो राइट ऑप्शन बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सर जॉन शोर। ये जो गवर्नर जनरल थे इन्हीं के कार्यकाल में हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई थी। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत ने अगस्त दो हज़ार इक्कीस में किस देश के साथ दक्षिण चीन सागर में नौसैनिक अभ्यास किया था? ऑप्शन आपके पास वियतनाम, सिंगापुर, फिलीपींस या मलेशिया। तो राइट ऑप्शन बताइए, क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ गाइस जो आपका राइट ऑप्शन है वो है question number oh sorry option number C. Bharat ने अगस्त दो हज़ार इक्कीस में फिलीपींस के साथ दक्षिण चीन सागर में नौसैनिक अभ्यास किया था। तो यहाँ आपका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के साथ मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी। यानी कौन सा, बहुत सारे कांग्रेस के अधिवेशन हुए थे, तो उन्हीं में से ऐसा कौन सा अधिवेशन था जिसमें मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के साथ मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी, ये आपको बताना है। ऑप्शन देखते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। तो आपके पास ऑप्शन है लखनऊ अधिवेशन, मद्रास अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन या दिल्ली अधिवेशन। साथ ही आपको ईयर भी मेंशन है कि इसमें से किस ईयर, मतलब कौन सा अधिवेशन किस ईयर में हुआ था। तो बताइए इसमें से राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो गाइज यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा लखनऊ अधिवेशन। लखनऊ अधिवेशन में ही मुस्लिम लीग ने क्या किया था, कांग्रेस के साथ मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी। तो यहाँ आपका ये वाला ऑप्शन ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन एवं सलाह देने हेतु एक मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद सत्तानवे, अनुच्छेद पैंसठ, अनुच्छेद चौहत्तर या अनुच्छेद छियासी। तो बताइए राइट ऑप्शन क्या है इसका। तो गाइस यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत, यानी संविधान का जो अनुच्छेद चौहत्तर है उसमें यह मेंशन किया गया है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन एवं सलाह देने हेतु एक मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की जाएगी। तो यहाँ आपका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के अवसर पर प्रतिवर्ष किस तिथि को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन आपके पास सोलह जून, ग्यारह अक्टूबर, उनतीस अगस्त या तेईस जनवरी। तो राइट ऑप्शन बताइए, इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? कमेंट करके बताना है आपको, जल्दी बताइए। तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा उनतीस अगस्त। यानी मेजर ध्यान, अगर आपसे ये पूछ लेता कि राष्ट्रीय खेल दिवस किसकी जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है तो आपको क्या बताना था? मेजर ध्यानचंद। लेकिन यहाँ ये पूछ लिया है कि मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के अवसर पर प्रतिवर्ष किस तिथि को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, तो वो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा कौन सा? आपका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा कि उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन कह रहा है कि रविन्द्रनाथ ठाकुर द्वारा शांति निकेतन की स्थापना किस राज्य में की गई थी? ऑप्शन आपके पास मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटक। यहाँ एक और क्वेश्चन बन रहा है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। किस राज्य में की थी वो आपको बताना है। तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन है वो है पश्चिम बंगाल। रविन्द्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना की थी, कहाँ की थी? पश्चिम बंगाल में की थी। तो इस क्वेश्चन में हमने दो क्वेश्चन पढ़ लिए, यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर पूछ रहा है कि सूर्य साम्राज्य के संस्थापक अफगान वंशीय शेरशाह सूरी किस युद्ध के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा? अगर आपसे पूछ लेता सूर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन है तो आंसर होता आपका शेरशाह सूरी, और ये कौन थे? अफगान वंशीय थे। उसके बाद पूछ रहा है कि किस युद्ध के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा? ऑप्शन आपके पास बिलग्राम का युद्ध, सन भी दिया हुआ है, पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध या चंदेरी का युद्ध। तो बताइए राइट ऑप्शन इसमें से कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, बिलग्राम का युद्ध, जो कि पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में लड़ा गया था। इसी के बाद शेरशाह सूरी दिल्ली की गद्दी पर बैठा था और ये एक अफगान वंशी शासक था जिसने सूर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। तो एक क्वेश्चन से हमने कई सारे क्वेश्चन सेपरेट करके याद कर लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा यानी पी I L लाया गया था तब भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? ऑप्शन आपके पास दीपक मिश्रा, नारायण सिंह, तीरथ सिंह ठाकुर या पी एन भगवती। तो बताइए राइट ऑप्शन इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा यानी पी I L लाया गया था तब भारत के मुख्य न्यायाधीश थे पी एन भगवती। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, जस्ट अ मिनट, हाँ इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि People's Daily, sorry Daily not Geli, पीपुल्स डेली किस एशियाई देश से प्रकाशित होने वाला प्रमुख समाचार पत्र है? ऑप्शन आपके पास ढाका, सॉरी ढाका जो कि बांग्लादेश में है, बीजिंग, कोलंबो या दिल्ली। तो बताइए राइट ऑप्शन इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ आपका जो बी ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा कि जो पीपुल्स डेली नामक आ, समाचार पत्र है, न्यूज़पेपर है, वो आपका कोलंबो यानी श्रीलंका से क्या होता है, सॉरी बीजिंग से आ, वो होता है, प्रकाशित होता है, बीजिंग से प्रकाशित होता है जो कि चीन में है। यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट है, ना कि सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ऑप्शन आपके पास भगवती देवी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, आशापूर्ण देवी या डॉक्टर जाकिर हुसैन। तो बताइए राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ? तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि प्रकाश पादुकोण किस खेल से संबंधित है? वाटर पोलो से, बैडमिंटन से, क्रिकेट से या फुटबॉल से? तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बैडमिंटन से। प्रकाश पादुकोण किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से। ये क्या करंट अफेयर का क्वेश्चन है, करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आते हैं। जनरल नॉलेज मतलब मिक्स क्वेश्चन, हिस्ट्री से भी, ज्योग्राफी से भी, पॉलिटिक्स से भी, इकोनॉमिक्स से भी, कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। करंट अफेयर्स तो है ही, यानी ये मिक्स है, आप एकदम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि कितने क्वेश्चन आप एकदम कंफर्म तरीके से कर पाएंगे, कुछ भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन कह रहे हैं कि दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ आसियान किस वर्ष स्थापित किया गया था? अगर आपसे पूछ लेता आसियान क्या है, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ है, किस वर्ष स्थापित किया गया था? ऑप्शन आपके पास इकतीस जुलाई उन्नीस सौ बासठ, आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ, अठारह अगस्त उन्नीस सौ सतहत्तर या बारह सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो बताइए राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसकी स्थापना आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को विश्व का पुलिसमैन भी कहा जाता है? यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की बात की गई है कि संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को विश्व का पुलिसमैन भी कहा जाता है। ऑप्शन आपके पास महासभा, सुरक्षा परिषद, प्रन्यास परिषद या सचिवालय। बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सुरक्षा परिषद को विश्व का पुलिसमैन भी कहा जाता है, तो यहाँ बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। फिर पूछ रहा है कि कपास की खेती के लिए उपयुक्त काली मिट्टी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? यानी काली मिट्टी का कोई अन्य नाम क्या है? रेगुर मृदा, खादर मृदा, बांगर मृदा या सोनार मृदा। तो यहाँ आपका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, रेगुर मृदा।
यानी का, काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? रेगुर मृदा के नाम से। और ये किस प्रकार की खेती के लिए उपयुक्त होती है? कपास की खेती करने के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त मानी जाती है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है प्रसिद्ध अभिनेत्री हेमा मालिनी किस शास्त्रीय नृत्य में पारंगत है? ऑप्शन आपके पास मोहिनीअट्टम, भरतनाट्यम, कथकली या कुचिपुड़ी। तो बताइए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो आप प्रसिद्ध अभिनेत्री हैं हेमा मालिनी, सभी लोग जानते होंगे, आप तो बहुत ही अच्छे से जानते होंगे, मूवी तो बहुत ही देखते हैं बच्चे। तो ये किस शास्त्रीय नृत्य में पारंगत है? भरतनाट्यम में पारंगत है। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है कि Train to Pakistan Burial at Sea के लेखक कौन है? यानी ये क्या है? एक पुस्तक है, Train to Pakistan Burial at Sea के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके पास मोरारजी देसाई, अमिताभ घोष, नीरज सी चौधरी या खुशवंत सिंह। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके राइटर हैं खुशवंत सिंह, यानी डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक दो हज़ार इक्कीस किस राज्य की विधानसभा द्वारा पारित किया गया था? ऑप्शन देखते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन आपको दिए गए हैं। जस्ट अ मिनट, यहाँ पूछ रहा है किस राज्य की विधानसभा, यानी राज्य का पूछ रहा है, मैंने सन का नहीं पूछ रहा, ईयर की बात नहीं की जा रही है, यहाँ सिर्फ और सिर्फ राज्य की बात की जा रही है। तो आपको राज्य बताना है कि इसमें से सही राज्य कौन सा हो जाएगा। <clears throat> Option आपके पास असम, आंध्र प्रदेश, ओडिशा या अरुणाचल प्रदेश। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा? तो यहाँ सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा, ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अगस्त दो हज़ार इक्कीस में भारत सरकार के किस मंत्रालय ने सुजलाम अभियान की शुरुआत की है? ऑप्शन आपके पास जल शक्ति मंत्रालय, वन एवं पर्यावरण मंत्रालय, पेट्रोलियम एवं ऊर्जा मंत्रालय या सहकारिता मंत्रालय। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि अगस्त दो हज़ार इक्कीस में भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा सुजलाम अभियान की शुरुआत की गई है। तो यहाँ ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे रचनाओं के नाम पूछे गए हैं, यानी कि रचनाओं के ना, नाम दिए गए हैं और आपसे पूछ रहा है कि बताइए ये कौन, मतलब इनमें से कौन सी रचना भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है। ऑप्शन आपके पास भारत दुर्दशा, अमृत बाजार पत्रिका, वंदे मातरम या मराठा। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो ए ऑप्शन सही है, भारत भारत दुर्दशा क्या है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है और यही हमको बताना था, तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कुलदीप नैयर द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन आपके पास painter of science, golden threshold, India the critical years या the Bryce book of beauty. तो बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ जो आपका सी ऑप्शन वो एकदम सही हो जाएगा, इंडिया the critical years नामक पुस्तक कुलदीप नैयर द्वारा लिखी गई है। तो यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के संविधान में संशोधन द्वारा किस आयोग की स्थापना की गई थी? राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित अनुसूचित जनजाति आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग या राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। तो बताइए राइट ऑप्शन क्या है। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि भारत के संविधान में संशोधन द्वारा राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की गई थी और इनमें महिलाओं का भी मतलब एक प्लेस दिया गया है, यानी महिलाओं को इसमें स्थान दिया गया है। किसमें? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र यानी एटॉमिक प्लांट कौन सा है? तारापुर परमाणु संयंत्र, कैटेनोम परमाणु संयंत्र, कुडनकुलम परमाणु संयंत्र या भाभा परमाणु संयंत्र। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन क्या होगा। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा कि तारापुर परमाणु संयंत्र क्या है, एक एटॉमिक प्लांट है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। फिर आपसे फुल फॉर्म पूछा गया है कि सी ए डी का पूर्ण रूप क्या है, यानी फुल फॉर्म क्या है। Computer aided design, call all design, cash all daily, computer all design. तो बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा इसका। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, computer aided design C A D का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वाचस्पति पुरस्कार किस संस्था या मंत्रालय द्वारा प्रयोग दिया जाता है? संस्कृति मंत्रालय, साहित्य कला अकादमी, अजीम प्रेमजी फाउंडेशन या के के बिड़ला फाउंडेशन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा गाइस इसका? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वाचस्पति पुरस्कार के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, तो यहाँ डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है निम्नलिखित में से किसने तीसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ऑप्शन आपके पास महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, फिर उसके बाद थर्ड ऑप्शन आपके पास डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उसके बाद चितरंजन दास। तो बताइए राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका। तो गाइज यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन है वो है चितरंजन सॉरी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी आपका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें से कौन सा अनुच्छेद सुमेलित नहीं है। ऑप्शन आपके पास अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस राज्य की भाषा जिसमें राज्य की भाषा की बात की गई है, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस जिसमें संघ की राजभाषा की बात की गई है, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन यानी उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के लिए राजभाषा, या अनुच्छेद तीन सौ चवालीस जिसमें राजभाषा पर संसदीय समिति एवं आयोग की बात की गई है। तो बताइए कौन सा अनुच्छेद सही सुमेलित नहीं है, यानी जो इनकी बात बताई गई है कि अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस में इस बारे में बात की गई है, अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में इस बारे में बात की गई, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा गलत बताया हुआ है इसमें, ये आपको बताना है। और यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के लिए राजभाषा की बात नहीं की गई है।
यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ निगेटिव बात कर रहा है तो निगेटिव का भाई निगेटिव, तो यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि उद्योगों के लिए वित्तीय सहायता देने के लिए सर्वोच्च बैंक कौन सा है, यानी बिजनेस कोई ओपन करना चाहता है तो फाइनेंशियल अगर सपोर्ट चाहिए तो सर्वोच्च बैंक कौन सा है फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए। ऑप्शन आपके पास I D B I, I C I C I, Axis bank या एस बी आई। तो बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, I D B I, क्योंकि बिजनेस की बात की जा रही है, तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर पूछ रहा है कि उत्तरी भारत के विशाल मैदान, यानी जो गंगा का मैदान है, गंगा का मैदान किसे कहते हैं? उत्तरी भारत के विशाल मैदान को गंगा का मैदान कहते हैं, एवं दक्कन पठान का किस पर्वत श्रृंखला द्वारा विभाजन किया जाता है? यानी उत्तरी भारत का जो विशाल मैदान है और दक्कन पठान जो है उसका जो विभाजन होता है वो किस पर्वत श्रृंखला द्वारा होता है? ऑप्शन आपके पास विंध्याचल पर्वत श्रृंखला, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, अरावली पर्वत श्रृंखला या अजंता पर्वत श्रृंखला। तो राइट ऑप्शन आपको बताना है कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला द्वारा इसका विभाजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन आपके पास कार निकोबार, मायाबंदर, लक्षद्वीप या बैरन द्वीप। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन क्या होगा? तो डी ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप पर स्थित है, तो यहाँ डी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि महाराष्ट्र के किस प्रसिद्ध संत ने रामायण पर भावार्थ रामायण नामक टीका लिखी है? ऑप्शन आपके पास रामादास, एकनाथ, नामदेव या ज्ञानदेव। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन क्या होगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि महाराष्ट्र के प्रसिद्ध संत एकनाथ जी ने रामायण पर भावार्थ रामायण नामक टीका लिखी है, तो यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि ओ चंद्रशेखरन, जिनका अगस्त दो हज़ार इक्कीस में निधन हो गया है, इन्होंने किस खेल में ओलंपिक भारत का प्रतिनिधित्व किया था? ऑप्शन आपके पास क्रिकेट, तीरंदाजी खेल, हॉकी या फुटबॉल खेल। तो देखिए दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर है, दो हज़ार इक्कीस के करंट अफेयर से उठा लिया है, तो जो लेटेस्ट में घटनाएं होती हैं उनके बारे में आप जानकारी रखिए क्योंकि उनसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो यहाँ आप बताइए कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? तो यहाँ फुटबॉल खेल सही हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन सही है। ओ चंद्रशेखरन फुटबॉल खेल से रिलेटेड थे और उन्होंने ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था इसी खेल से, तो यहाँ डी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा भारत के किस शहर में पहला कार्यात्मक स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया? दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई या विशाखापट्टनम। तो यहाँ आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, दिल्ली में स्थापित किया गया है, क्योंकि वहाँ क्या है पर्यावरण से रिलेटेड बहुत ही ज्यादा, खुद ही देखते होंगे कि दिल्ली में बहुत ज्यादा पोल्यूटेड एरिया होता है, बहुत ज्यादा पोल्यूशन होता है। तो केंद्रीय पर्यावरण जन वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा यहाँ कार्यात्मक स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया है, तो यहाँ आपका दिल्ली ऑप्शन सही हो जाएगा।
फिर कह रहा है कि भारत का प्रधानमंत्री उसकी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव में भाग नहीं ले सकता जब उसके पास कम सांसद हो, वह गठबंधन सरकार चलाता हो, वह राज्यसभा का सदस्य हो या वह लोकसभा का सदस्य हो। यहाँ कंडीशन दी हुई है और सही कंडीशन आपको पहचानी है कौन सी कंडीशन सही होगी। तो यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि भारत के प्रधानमंत्री उसकी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव में भाग नहीं ले सकता जब वह राज्यसभा का सदस्य हो। यानी अगर प्रधानमंत्री का शासन है, उसकी सरकार है, अविश्वास प्रस्ताव जारी किया गया तो उसमें वो क्या, उसमें भाग नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि वो राज्यसभा का सदस्य, अगर वो राज्यसभा का सदस्य ना होता तो वो भाग ले सकता था। तो यहाँ आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है आपसे कि विश्व की सॉरी एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन आपके पास आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ओडिशा या मणिपुर। तो आपको राइट ऑप्शन बताना है कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है वो ओडिशा में स्थित है। तो यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट है। फिर पूछ रहा है कि भारत के भौगोलिक केंद्र होने के कारण निम्नलिखित में से किस शहर को जीरो मील सेंटर कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास नागपुर, भोपाल, इंदौर या जबलपुर। तो यहाँ आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा नागपुर को। फिर पूछ रहा है कि संविधान में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, फिर उसके बाद रविन्द्रनाथ टैगोर या बीजे तिलक। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि संविधान में उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो यहाँ ये ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि हॉर्नबिल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन आपके पास नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम या मेघालय। तो राइट ऑप्शन आपको बताना है कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि हॉर्नबिल त्योहार जो है वो आपका नागालैंड में क्या होता है, मनाया जाता है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कंप्यूटर में प्रयुक्त आई सी चिप किससे बनते हैं? ऑप्शन आपके पास आयरन ऑक्साइड से, सिल्वर से, क्रोमियम से या सिलिकॉन से। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि कंप्यूटरों में जो आई सी चिप प्रयुक्त होती है, यूज की जाती है, वो आपकी सिलिकॉन से बनती है। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि यक्षगान किस राज्य की प्रमुख नृत्य कला है? यानी अगर यक्षगान क्या है, एक राज्य की नृत्य कला है और उसी राज्य का नाम आपसे पूछा है। ऑप्शन आपके पास आंध्र प्रदेश, मेघालय, मध्य प्रदेश या कर्नाटक। तो राइट ऑप्शन बताइए इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि यक्षगान जो है वो आपका कर्नाटक की प्रमुख नृत्य कला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन मौर्य सम्राट के मेरठ एवं टोपरा शिलालेखों को दिल्ली में ले गया था? यानी जो अशोक जी थे, सम्राट अशोक जी थे, वो मौर्य से रिलेटेड थे, मौर्य वंश के थे, तो उनके जो शिलालेख थे मेरठ एवं टोपरा शिलालेख, उनको दिल्ली जो ले गया था वो शासक कौन था? मोहम्मद गौरी, फिरोज शाह तुगलक, जलालुद्दीन फिरोज या गयासुद्दीन तुगलक। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, फिरोज शाह तुगलक उन्हें दिल्ली ले गया था। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। तो इस वीडियो में हमने टोटल फिफ्टी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं और नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चंस जो आपके पेपर फर्स्ट के हैं, पेपर फर्स्ट का सेकेंड पार्ट हिंदी, उसके फिफ्टी क्वेश्चंस हम इवनिंग में सॉल्व करेंगे। और साथ ही साथ रीजनिंग की अब आपकी लाइव क्लासेस चलेंगी जिसमें हम बहुत सारे टॉपिक कवर करने हैं। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप फिफ्टी में फिफ्टी कंटेन कर सकते हैं, क्योंकि उसमें एक डेफिनेट टॉपिक है, उसी से आपको क्वेश्चन आने आने उन्हीं को घुमा घुमा के आपसे पूछना है। तो उन सारे टॉपिक को हम कवर करेंगे वन बाय वन। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है कमेंट करके पूछें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि आपको डेली लाइव क्लासेस मिलने वाली है और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी होने वाली है। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज पाना चाहते हैं तो अच्छे से मेहनत में लग जाइए क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम नहीं बचा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। Thank you.